जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Haryana GK BY DIWAN SIR के अपने YouTube channel के ऊपर। तो आज हम अपनी इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे जो पेरिस ओलंपिक्स जो इस टाइम पर हुए हैं, तो उसके अंदर जो जो मेन मेन क्वेश्चंस हमारे लिए एग्जाम में बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चंस को आप डिस्कस करेंगे। और ये जो पेरिस ओलंपिक्स का जो आपका चैप्टर है ये आगे आने वाले सभी परीक्षाओं में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो जिन बच्चों ने सपना देखा है सरकारी नौकरी पाने का, उन बच्चों को ये आज का जो चैप्टर है उसके अंदर बहुत ज़्यादा आपकी मदद करने वाला है। तो चलिए आप स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल बेसिक से लेकर हिस्ट्री से लेकर आज तक के जो भी अपने ओलंपिक्स खेल में जो अचीवमेंट्स इंडिया ने पाई है उन सभी के अंदर आप डिस्कस करेंगे। और जो ओलंपिक्स खेल की शुरुआत से लेकर आज तक के सभी आप जो मेन मेन इवेंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज का अपना जो पहला क्वेश्चन है बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। इसमें पूछा है आपसे कि ओलंपिक खेलों का पहला आयोजन जो है भाई, है ना, ओलंपिक खेलों का जो पहला आयोजन है ये कब हुआ था ना, पहला आयोजन कब किया गया था ये आपको बताना है। तो इसमें ऑप्शंस आपको दे रखे हैं सात सौ छिहत्तर बीसी। बीसी का मतलब होता है ईसा पूर्व, ईसा पूर्व का मतलब जीरो से पहले के साल, ईसा मसीह के जन्म से पहले के जो साल हैं इनको बिफोर क्राइस्ट या ईसा पूर्व के नाम से जाना जाता है। तो सभी ईसा पूर्व के अंदर ही ऑप्शन है आपके सात सौ छिहत्तर, सात सौ सतासठ, सात सौ सतासी या सात सौ सत्तावन। तो आपको ध्यान रखना है जो पहले ओलंपिक खेल जो हुए थे बेटा वो हुए थे सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व के अंदर। सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व के अंदर इन खेलों का आयोजन कहाँ करवाया गया था? तो आपको ध्यान रखना है यूनान का एक शहर है जिसका नाम था ओलंपिया, है ना, यूनान के ओलंपिया नामक शहर के अंदर इन खेलों का आयोजन करवाया गया था। इसीलिए इन खेलों को आज आप किस नाम से जानते हैं, इनको ओलंपिक गेम्स के नाम से आप जानते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं। सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व आपको ध्यान रखना है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेम वैसे मिलता जुलता क्वेश्चन, ये है आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब से हुई थी। अब ये ओलंपिक खेल और आधुनिक ओलंपिक खेल क्या है बेटा, जो प्राचीन काल के जो ओलंपिक खेल हुए थे इनके ऊपर रोम के शासक ने रोक लगा दी थी, बाद में इनको दोबारा से स्टार्ट किया गया था। तो दोबारा से, या जिनको आप आधुनिक ओलंपिक खेल बोलते हैं, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई थी ये आपसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन अठारह सौ छियासी, अठारह सौ बानवे, अठारह सौ छियानवे या उन्नीस सौ। तो प्यारे बच्चों आपको ध्यान रखना है आधुनिक ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत है वो अठारह सौ छियासी के अंदर की गई थी। और ये शुरुआत भी कहाँ से हुई थी आपको प्यारे बच्चों ध्यान रखना है, ये शुरुआत हुई थी यूनान से। यूनान की इस बार राजधानी जो है वो कौन सी है, एथेंस। तो आधुनिक ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत है वो एथेंस से की गई थी, ध्यान रखेंगे आप। इसके अलावा इसमें एक क्वेश्चन आप इंडिया से जोड़कर भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आपसे पूछता है कि पूर्व का एथेंस किसे कहा जाता है, है ना, पूर्व का एथेंस, पूर्व का एथेंस बोलते हैं बेटा अपने भारत का तमिलनाडु के अंदर एक शहर है जिसका नाम है मदुरई ना, तमिलनाडु के अंदर बसा हुआ एक शहर मदुरई जिसको पूर्व का एथेंस कहा जाता है। इस मदुरई को ध्यान रखना है प्यारे बच्चों की इसको त्योहारों का शहर भी कहा जाता है ना, त्योहारों के शहर के नाम से भी इसको जानते हैं, सिटी ऑफ फेस्टिवल्स इसको कहा जाता है। तो ये चीजें आपको इसके अंदर अच्छे से नोट करनी है और अच्छे से ध्यान रखना है, आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे लिए, कि हाँ, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपको अच्छे से मतलब इसको ध्यान रखना है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है, इसका मुख्यालय आपसे पूछा है प्यारे बच्चों, जनेवा, पेरिस, लुसाने या न्यूयॉर्क। तो प्यारे बच्चों आपको ध्यान रखना है जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है इसका मुख्यालय लुसाने के अंदर रहेगा। और लुसाने जो है वर्तमान में ये कौन से देश के अंदर है? ये स्विट्जरलैंड के अंदर एक शहर है जो ये लुसाने, इसके अंदर क्या है, इसका मुख्यालय है। जनेवा भी स्विट्जरलैंड के अंदर है, इसके अंदर W H O, W T O, W L O, Red Cross, इन सब संगठनों का मुख्यालय कहाँ पर है? जनेवा के अंदर है। पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय है प्यारे बच्चों, और न्यूयॉर्क के अंदर क्या है, यूएनओ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर रहेगा? पेरिस के अंदर रहने वाला है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में कुछ और चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है इसके अंदर, तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है इसकी स्थापना 1894 के अंदर हुई थी, अठारह सौ चौरानवे के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। और ध्यान रखेंगे इस समिति के जो पहले अध्यक्ष बने थे वो कौन बने थे? डिमिट्रियस विकेलास जो थे वो इस समिति के पहले अध्यक्ष थे। वर्तमान में अगर आपसे पूछे कि वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है, तो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं थॉमस बाख। और ये थॉमस बाख जो है ये किस देश से संबंधित है, तो ये ध्यान रखेंगे आप कि ये जर्मनी के हैं थॉमस बाख जो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। और ये प्यारे बच्चों नौवें अध्यक्ष हैं इस समय अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के। तो ये चीजें आपको अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में ध्यान रखनी है। तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को इसकी स्थापना होती है पहली बार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आप चलते हैं। ओलंपिक ध्वज, ओलंपिक ध्वज का क्वेश्चन प्यारे बच्चों हमारे एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। ये ओलंपिक ध्वज जो है इससे आप मान के चलो ओलंपिक, ये जो ओलंपिक के जो क्वेश्चंस बनेंगे उनमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके पेपर में पूछने का जो चांसेस है वो ओलंपिक ध्वज के ही हैं बच्चे। तो इसमें आप देखो ओलंपिक ध्वज का प्रयोग सबसे पहले कब किया गया था। हर एक देश का जैसे एक झंडा होता है वैसे ओलंपिक का भी क्या होता है, एक ध्वज होता है, एक फ्लैग होता है। उसका प्रयोग आपसे पूछा है पहली बार कब किया गया था। तो हमें ध्यान रखना है कि ओलंपिक झंडा जो होता है इसका पहली बार प्रयोग किया गया था उन्नीस सौ बीस के अंदर। उन्नीस सौ बीस में ओलंपिक झंडे का सबसे पहले प्रयोग किया गया था। इस ओलंपिक झंडे के बारे में ध्यान रखना है कि ओलंपिक झंडा जो होता है बेटा इसके अंदर क्या होता है, पांच सर्कल होते हैं, पांच गोले होते हैं, एक दूसरे के पास पास पांच गोले बना रखे होते हैं। इन पांचों गोलों का रंग भी अलग अलग होता है और जो पांचों गोले होते हैं किस चीज को रिप्रेजेंट करते हैं, ये अपने सातों महाद्वीपों को मतलब रिप्रेजेंट करते हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा सर महाद्वीप तो सात है, सात महाद्वीप है बेटा, लेकिन एक महाद्वीप ऐसा है जहां पर कोई लोग नहीं रहते, जैसे अंटार्कटिका है वहां की कोई जनसंख्या नहीं है तो उसको इसमें शामिल नहीं किया गया। दूसरा जो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका है उन दोनों को कंबाइन करके उसका एक ही सर्कल या एक ही गोला इसके अंदर बनाया गया है। तो वो कौन कौन से गोले हैं उनके ऊपर आप डिस्कस करते हैं। देखो जो ओलंपिक ध्वज होते हैं, इन ओलंपिक ध्वज के अंदर पांच गोले होते हैं, आपको बता रखा है पांच गोले होते हैं जो सातों महाद्वीपों को प्रदर्शित करते हैं। कौन कौन से होते हैं बेटा, तो ध्यान रखेंगे जो एक नीले रंग का गोला होता है, नीले रंग का गोला किस महाद्वीप को रिप्रेजेंट करता है, यूरोप को। फिर काला जो होता है वो काला गोला किसको रिप्रेजेंट करेगा, अफ्रीका को। अफ्रीका को वैसे भी अंध महाद्वीप कहा जाता है, डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है, तो इसका जो सर्कल है वो भी क्या होगा, डार्क होगा, काला होगा, ध्यान रखेंगे आप। लाल रंग का, लाल रंग का जो गोला है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका। लाल रंग किसका है, खतरे का निशान होता है। और अमेरिका क्या है, सभी दुनिया के लिए खतरा ही बना हुआ है, सबसे ताकतवर देश है, हमेशा सभी देशों को क्या है, धमकी देता रहता है। तो लाल खतरे का निशान, खतरा अमेरिका है दुनिया के लिए, इसको ऐसे आप याद कर सकते हैं। तो लाल रंग जो है वो अमेरिका का हो जाएगा। अपना एशिया का कौन सा है, एशिया का है पीला। पीला जो गोला है वो एशिया को रिप्रेजेंट करेगा और हरा रंग जो है वो ऑस्ट्रेलिया को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये पांचों महाद्वीप, मतलब पांचों गोले जो हैं ये इन सातों महाद्वीप, सातों महाद्वीप का मतलब अंटार्कटिका छोड़ देंगे, बाकी पांचों महाद्वीपों को ये रिप्रेजेंट, छठे छह महाद्वीपों को ये रिप्रेजेंट करता है। अमेरिका कॉमन हो जाएगा सब, सब सबके साथ वही है, ठीक है। नेक्स्ट है इसके अंदर वो है कि प्रत्येक वर्ष ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है। तो ओलंपिक दिवस बेटा मैंने अभी बताया था आपको कि 23 जून अठारह सौ चौरानवे को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन हुआ था। उसी की याद में क्या किया गया है, फिर बाद में 23 जून को ही क्या होता है, हर साल ओलंपिक दिवस के रूप में आप मनाते हैं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का वो क्या रहेगा, 23 जून। 23 जून को हर साल ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसमें ओलंपिक ओलंपिक दिवस जो है वो मनाने की परंपरा जो है इसकी शुरुआत कब से हुई थी, 1948 से हुई थी। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखनी है। ओलंपिक दिवस 23 जून को मनाया जाता है, जिसकी शुरुआत 1948 के अंदर की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन बनी है। ये क्वेश्चन भी आपके पेपर के लिए करंट अफेयर के हिसाब से आप देख लेंगे, या इसको आप वैसे भी इंपॉर्टेंट है कि महिला जो अध्यक्ष है पहले भी यही थी, अभी अभी कुछ ही समय पहले इनको दोबारा वहां पर अध्यक्ष का मतलब क्या, इनको सदस्य चुना गया है, ध्यान रखना है आपको। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में पहली भारतीय महिला जो है वो कौन चुनी गई है। पहला ऑप्शन है पीटी उषा, नीता अंबानी, साक्षी मलिक और कर्णम मल्लेश्वरी। पीटी उषा जो है इस समय बेटा, ये पीटी उषा कौन है इसमें, भारतीय ओलंपिक परिषद की अध्यक्ष है इस समय पीटी उषा जो है, है ना, एथलेटिक्स है ये, तो पीटी उषा भारतीय है, अंतर्राष्ट्रीय की नहीं है। नीता अंबानी आपका राइट आंसर रहेगा। नीता अंबानी जो है वो पहले भी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में थी, अब भी ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अंदर सदस्य चुनी गई है और 100% वोटों से चुनी गई है। 100% वोट इनके फेवर में गए थे नीता अंबानी के, इस भी कुछ ही समय पिछले महीने शायद इसकी वोटिंग थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। साक्षी मलिक आप लोग सभी जानते हैं, साक्षी मलिक कुश्ती से संबंधित है, जो अपने ओलंपिक में ये जो है कांस्य पदक जीत चुकी हैं भाई। कर्णम मल्लेश्वरी जो है ये आप सब पता है वेट लिफ्टर है, और कर्णम मल्लेश्वरी क्या है, ये पहली भारतीय महिला है जिसने ओलंपिक के अंदर पदक जीता। कर्णम मल्लेश्वरी से बेटा आपको ध्यान रखना है, कर्णम मल्लेश्वरी जो है ये भारोत्तोलन या वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। इसके अलावा इन्होंने पहली बार सन 2000 के अंदर जो है वो सिडनी ओलंपिक के अंदर इन्होंने पदक जीता था। ये क्वेश्चन भी आपके पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। 2000 में सिडनी ओलंपिक के अंदर, सिडनी ऑस्ट्रेलिया में कर्णम मल्लेश्वरी ने भारत्तोलन के अंदर जो है वो पदक जीता था। पहली भारतीय महिला बनी है, बनी थी कर्णम मल्लेश्वरी जिन्होंने ओलंपिक में पदक जीता था। अच्छा, इसी से एक क्वेश्चन आप लोग और ध्यान रखेंगे, पहली भारतीय महिला कौन है जिन्होंने ओलंपिक के अंदर पार्टिसिपेट किया था? पहली भारतीय महिला जिन्होंने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था, तो वो आपको ध्यान रखना है, वो महिला कौन है, उनका नाम आप ध्यान रखेंगे मैरी लीला राव। मैरी लीला राव ये पहली भारतीय महिला है जिन्होंने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था, पदक नहीं जीता था। इन्होंने पार्टिसिपेट कब किया था? इन्होंने 1956 के जो olympics थे इनमें पार्टिसिपेट किया था। ये भी अपनी एथलेटिक्स है, मैरी लीला राव पदक नहीं जीत पाई थी, ये मतलब क्वालिफाई राउंड में मतलब ये बाहर हो गई थी, लेकिन पार्टिसिपेट किया था, ध्यान रखना है आपको, तो वो भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसके अंदर, अगला क्वेश्चन है भारतीय ओलंपिक परिषद का परिषद का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? ये मैंने बेटा अभी आपको बताया था कि भारतीय ओलंपिक परिषद का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है। आप लोग एक बार ट्राई करेंगे, अभिनव बिंद्रा, रतन टाटा, नीता अंबानी या पीटी उषा। तो अभिनव बिंद्रा जो है, इनसे आपको एक चीज ध्यान रखनी है, अभिनव बिंद्रा भारत के पहले ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने 2008 के ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है बेटा भारत के लिए। पहले मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बाकी जो हमने मेडल जीते हैं गोल्ड मेडल, वो किसमें जीते थे? अपने टीम गेम में, हॉकी में जीते थे। हॉकी में आपने जो है 8 गोल्ड मेडल जीते, लेकिन इंडिविजुअल व्यक्तिगत स्पर्धा में पहला गोल्ड मेडल हमारे भारत के लिए कौन लेकर आए हैं? अभिनव बिंद्रा लेकर आए हैं, जो किस खेल से संबंधित है? शूटिंग से संबंधित है, ठीक है। रतन टाटा, ये टाटा जो समूह है उसके जो मान लो ओनर है या जो भी है। नीता अंबानी आपको बताया था अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अंदर ये सदस्य हैं। पीटी उषा इसका राइट आंसर रहेगा। पीटी उषा जो है वो भारतीय ओलंपिक परिषद की वर्तमान में अध्यक्ष है भाई। और इसमें ध्यान रखना है आपको, भारतीय जो ओलंपिक परिषद है इसकी स्थापना कब हुई थी? भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना ध्यान रखेंगे 1927 के अंदर हुई थी। और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो कौन थे? दोराबजी जमशेदजी टाटा, जो टाटा कंपनी के संस्थापक भी है भारत के अंदर। दोराबजी जमशेदजी टाटा जो है वो भारत के जो है वो इसके ओलंपिक परिषद के पहले अध्यक्ष चुने गए थे। वर्तमान में ध्यान रखें पीटी उषा जो है वो इसकी अध्यक्ष बनी है अभी। नेक्स्ट ध्यान रखेंगे आप, अगला क्वेश्चन है कि भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार कब भाग लिया था? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। पहली बार ओलंपिक खेल, जो आधुनिक ओलंपिक खेल है वो पहली बार हुए तो थे बेटा 1896 के अंदर, एथेंस यूनान के अंदर, है ना, इसको आप रट लेंगे। लेकिन भारत ने पहले ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं किया था। अपना इंडिया के जो खिलाड़ी हैं उन्होंने पहली बार ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट कब किया था? ऑप्शन है 1896 में, 1900 में, 1904 में, 1928 में। पहले में तो नहीं किया था, मैंने आपको बता दिया, तो ये ऑप्शन तो आप लोग काट देंगे। तो भारत ने ध्यान रखेंगे, भारत ने दूसरे ओलंपिक खेलों में भाग लिया था। और ओलंपिक खेल हमेशा कितने सालों के बाद आयोजित किए जाते हैं? ओलंपिक खेलों का आयोजन प्रत्येक साल, मतलब प्रत्येक 4 वर्षों के बाद किया जाता है। तो दूसरे ओलंपिक खेलों में भारत ने पार्टिसिपेट किया। तो दूसरे ओलंपिक खेल कब हुए थे? 1900 के अंदर दूसरे ओलंपिक खेल हुए थे। और इसमें मतलब ये कोइंसिडेंस है कि दूसरे ओलंपिक खेल भी कहाँ हुए थे बेटा? दूसरे ओलंपिक खेल भी पेरिस के अंदर हुए थे।
और इस बार के जो ओलंपिक खेल हैं वो भी कहाँ हुए हैं? पेरिस के अंदर ही हुए हैं, ध्यान रखेंगे। पेरिस में आज तक तीन बार ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जा चुका है। उन्नीस सौ में हुआ था, उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था और अब ठीक सौ साल बाद हुआ है बेटा, मतलब दो हज़ार चौबीस के अंदर। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ चौबीस और बाद में अब दो हज़ार चौबीस, तीन बार पेरिस ने मतलब ओलंपिक खेलों को होस्ट किया है, ध्यान रखेंगे। ठीक सौ साल बाद पेरिस में ओलंपिक किए हैं दोबारा, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है भाई। इसके बाद देखो ओलंपिक खेलों के बारे में, भारत के बारे में आपको कुछ बातें बता रखी हैं कि भारत ने उन्नीस सौ में पेरिस में हुए ओलंपिक खेलों में पहली बार भाग लिया था, मैंने बताया था। अच्छा, इससे एक क्वेश्चन और निकल जाता है, महिलाओं ने पहली बार ओलंपिक खेलों में कब भाग लिया था? तो बेटा जो पहले आधुनिक ओलंपिक खेल हुए थे अठारह सौ छियानवे में, उसमें महिलाओं ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। महिलाओं ने पहली बार कब भाग लिया? महिलाओं ने भी दूसरे ओलंपिक खेलों में भाग लिया था जो उन्नीस सौ के अंदर हुए थे, और भारत वाले महिलाओं ने वो भाग लेना शुरू कर दिया तो भारत वाले बोले हम भी जाएंगे खेलने के लिए, तो दूसरे ओलंपिक खेल में भारत वालों ने भी पार्टिसिपेट किया था, ध्यान रखेंगे आप। तो ये दूसरे जो <clears throat> ओलंपिक खेल है पेरिस के अंदर हुए थे। और ध्यान रखेंगे पेरिस में अब तक तीन बार ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जा चुका है। तीन बार कब कब हुआ है? उन्नीस सौ के अंदर, उन्नीस सौ चौबीस में और दो हज़ार चौबीस के अंदर इनका आयोजन किया जा चुका है भाई। और भारत की ओर से ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले पहले खिलाड़ी जो थे वो नॉर्मन प्रिचार्ड थे। ये ध्यान रखना, उन्नीस सौ के अंदर इन्होंने भाग लिया था नॉर्मन प्रिचार्ड ने, जो ये पहले भारतीय खिलाड़ी थे। ये क्या थे? दो सौ जो रेस होती है उसके अंदर इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, दो सौ मीटर की जो रेस है। नॉर्मन प्रिचार्ड कौन थे? ये एक ब्रिटिश मतलब जो है एंग्लो इंडियन बोल सकते हैं, मतलब इनका जन्म कोलकाता में हुआ था, लेकिन ये मतलब भारतीय मूल के थे, इनके पिता हैं शायद वो इंग्लैंड से थे। कोलकाता में जन्म हुआ, कोलकाता के अंदर इनकी सारी पढ़ाई लिखाई हुई, तो ये भारतीय मतलब माने जाते हैं, ब्रिटिश इंडियन बोलते हैं इनको। और इन्होंने दो सौ के अंदर भाग लिया था। और ध्यान रखेंगे इन्होंने पहले ओलंपिक खेल में भारत की ओर से दो सिल्वर मेडल जीते थे। नॉर्मन प्रिचार्ड जो है दो मेडल जीते थे, एक तो जीता था उन्होंने दो सौ रेस के अंदर, दूसरा जीता था उन्होंने दो सौ हर्डल के अंदर, जो दो दो सौ मीटर की जो बाधा रेस होती है उसके अंदर भी सिल्वर था। तो ये पहले भारतीय भी बन जाएंगे नॉर्मन प्रिचार्ड जिन्होंने ओलंपिक के अंदर क्या हुए थे, दो मेडल जीते थे। आज तक कुछ ही खिलाड़ी ऐसे हुए हैं बेटा जिन्होंने ओलंपिक के अंदर दो पदक जीते हैं। पहले तो ये हो गए नॉर्मन प्रिचार्ड जो थे। इसके अलावा हमारे जो सुशील कुमार है जो रेसलिंग से संबंधित है, उन्होंने भी क्या किया, ओलंपिक के अंदर दो पदक जीते हैं, एक दो हज़ार आठ के अंदर, एक दो हज़ार बारह के अंदर। सुशील कुमार जो कुश्ती से संबंधित है। इसके अलावा पीवी सिंधु, पीवी सिंधु हमारे देश की ऐसी खिलाड़ी है जो बैडमिंटन से संबंधित है, उन्होंने भी अब तक ओलंपिक में दो पदक जीते हैं, अलग अलग ओलंपिक्स में जीते हैं। इसके अलावा इस बार साक्षी मलिक, साक्षी मलिक क्या सॉरी मनु भाकर, मनु भाकर हमारे देश की ये जो पहली खिलाड़ी बनी है, महिला खिलाड़ी, जिसने एक ही ओलंपिक में दो पदक जीते हो बेटा। और मनु भाकर जो है ये शूटिंग से संबंधित है, आप लोग सभी जानते हैं। इसके अलावा एक और खिलाड़ी है जिन्होंने दो पदक जीते हैं, वो कौन है आप लोग सभी जानते हो, आपके लोग सबके चहेते गोल्डन बॉय के नाम से फेमस है कौन, नीरज चोपड़ा।
नीरज चोपड़ा ने क्या किया, पिछले ओलंपिक जो अपने टोक्यो के अंदर हुए थे वहां उन्होंने गोल्ड जीता था, और इस बार जो ओलंपिक हुए उसके अंदर उन्होंने सिल्वर जीता है। तो ये पांच ही खिलाड़ी ऐसे हैं बेटा जिन्होंने ओलंपिक में दो दो मेडल जीते हैं। इसके अलावा हॉकी में अपन ने तेरह पदक जीते हैं, वो अलग बात है, लेकिन इंडिविजुअल गेम में ये पांच खिलाड़ी हैं। तो इनमें आपको ध्यान रखना पहले कौन थे, नॉर्मन प्रिचोर्ड, जिन्होंने पहली बार भारत की ओर से पार्टिसिपेट किया था उन्नीस सौ में और दो सिल्वर मेडल जीते थे इन्होंने। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। अगला है, ओलंपिक खेलों में भारत ने अब तक कुल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं ना, गोल्ड पूछा है आपसे, कुल गोल्ड कितने जीते हैं ओलंपिक खेलों के अंदर, गोल्ड गोल्ड बताना है आपको। तो शाबाश, पहला ऑप्शन है आठ, दूसरा दस, बारह और नौ। कितने टोटल गोल्ड मेडल जीत चुके हैं, इंडिविजुअल या टीम गेम की बात नहीं है, कुल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं अपन अब तक। तो गोल्ड मेडल बेटा आप आठ गोल्ड मेडल तो जीत चुके हैं हॉकी के अंदर। इसके अलावा दो मैंने आपको इंडिविजुअल बताए, दो व्यक्तिगत स्पर्धा में आपने जीते हैं, दोनों किसने जीते हैं ये, एक तो जीता है अभिनव बिंद्रा ने, पहले भारतीय थे अभिनव बिंद्रा जिन्होंने व्यक्तिगत स्पर्धा के अंदर ये गोल्ड मेडल जीता है भाई। बाकी इससे पहले सारे क्या थे, हॉकी के अंदर थे। इन्होंने जीता था दो हज़ार आठ के olympics के अंदर। अभिनव बिंद्रा के अलावा आप ध्यान रखेंगे नीरज चोपड़ा, तो नीरज चोपड़ा आपको पता है कि पिछला जो ओलंपिक हुआ था टोक्यो ओलंपिक जो है दो हज़ार बीस, टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार बीस के अंदर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो आठ हमारे हॉकी में है, दो इंडिविजुअल, तो कुल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं आपने अब तक, दस गोल्ड मेडल जीते हैं, ध्यान रखना है आपको। ठीक है, तो इसका राइट आंसर रहेगा दस। आगे देखो, इसके बारे में आपको कुछ बातें और ध्यान रखनी है कि मैंने बताया कि भारत ने सबसे अधिक आठ गोल्ड मेडल जो है वो हॉकी के अंदर जीते हैं भाई। भारत ने हॉकी में अपना पहला जो गोल्ड मेडल जीता था वो उन्नीस सौ अट्ठाईस के अंदर जीता था, और कहाँ जीता था, नीदरलैंड, जिसको आप हॉलैंड भी बोल देते हैं, इसको पवन चक्कियों की भूमि भी बोलते हैं भाई। तो इसका एक शहर है एम्स्टर्डम, इसके अंदर जीता था। और भारत ने जो है गोल्ड मेडल कब कब जीते हैं, भारत ने अब तक तेरह पदक जीते हैं। देखो हॉकी में भारत ने सबसे अधिक तेरह पदक हॉकी के अंदर जीते हैं अब तक। उसमें ध्यान रखना है आपको, भारत ने उन्नीस सौ अट्ठाईस के अंदर पहला गोल्ड मेडल जीता था। इसके बाद आपने जीता उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर भी गोल्ड मेडल जीता। इसके बाद आपने उन्नीस सौ छत्तीस के ओलंपिक में भी गोल्ड मेडल जीता। छत्तीस के बाद क्या हुआ, छत्तीस के बाद आपको पता है कि उन्नीस सौ उनतालीस में दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ, जिसकी वजह से कई साल आगे ओलंपिक नहीं हो पाए। छत्तीस के बाद कब होने थे, चालीस में नहीं हुए। चालीस के बाद चवालीस में होने थे, चवालीस में भी नहीं हुए ओलंपिक गेम्स हुए, क्योंकि इस समय क्या चल रहा था, दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था, तो उस वजह से नहीं हो पाते हैं। इसके बाद आपने कब जीता, उन्नीस सौ अड़तालीस में जब ओलंपिक हुए तब आपने गोल्ड मेडल जीता। अड़तालीस के बाद आपको ध्यान रखना है कि आपने उन्नीस सौ बावन में जो है तब गोल्ड मेडल जीता। आपने उन्नीस सौ छप्पन के अंदर हॉकी के अंदर गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, तो ये आपको उन्नीस सौ अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस, बावन, छप्पन जो है लगातार छह जो है वो आपने गोल्ड मेडल जीते थे बेटा। इसके बाद क्या हुआ, हमने उन्नीस सौ साठ के अंदर क्या हुआ, हॉकी के अंदर सिल्वर मेडल जीता था। तो एक सिल्वर मेडल भी अपना हॉकी के अंदर वो कब जीता था आपने, उन्नीस सौ साठ के अंदर जीता था। उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर फिर आपने फिर से गोल्ड मेडल जीत लिया इसके अंदर। इसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर क्या हुआ था, हमारा ब्रॉन्ज मेडल आया था। उन्नीस सौ बासठ के, सॉरी चौंसठ के बाद कब होगा? अड़सठ में। अड़सठ में हमारा ब्रॉन्ज मेडल आया था। उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर फिर हमारा फिर से ब्रॉन्ज मेडल आया। इसके बाद उन्नीस सौ अस्सी के अंदर हॉकी का, बहत्तर के बाद छिहत्तर में मेडल नहीं आया हमारा, अस्सी में हमारा फिर से गोल्ड मेडल आया। तो आप देखो छह गोल्ड मेडल लगातार जीते थे, एक बीच में जीता और फिर उन्नीस सौ अस्सी में अपने आखिरी गोल्ड मेडल जीता था हॉकी के अंदर। पहला कब जीता था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। आखिरी गोल्ड मेडल अपने जीता था अस्सी में, गोल्ड मेडल जो आया था। अब क्या हो गया, ये जो ग्यारह पदक हो गए, इसके बाद दो जो ब्रॉन्ज मेडल है अपन ने वो लगातार फिर से जीते हैं। अब जो हुआ है तैंतीसवां जो ओलंपिक खेल हुआ है पेरिस के अंदर, इसमें भी अपना ब्रॉन्ज मेडल है हॉकी के अंदर, और जो पिछला हुआ था टोक्यो के अंदर उसमें भी अपना ब्रॉन्ज मेडल था। तो यहाँ भी अपने लगातार दो बार ब्रॉन्ज मेडल जीते थे, अड़सठ और बहत्तर में। अब फिर से दो हज़ार बीस और दो हज़ार चौबीस में अपन ने फिर से क्या किया है, दो बार फिर से ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। और दो बार ब्रॉन्ज जीतने के बाद अपना उन्नीस सौ अस्सी में गोल्ड आया था फिर बाद में, तो हो सकता है अगले ओलंपिक में दोबारा गोल्ड आ जाए अपना हॉकी के अंदर, है ना। तो ये चीजें आपको जाना, कुल पदक कितने हो गई है, तेरह पदक हो जाते हैं जो अपन ने हॉकी के अंदर जीते हैं, ध्यान रखने हैं इसके बारे में। नेक्स्ट है देखो इसके अंदर कि दो हज़ार चौबीस के पेरिस में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था, भी कौन से नंबर के ओलंपिक हुए थे ये आपसे पूछा है अभी। बत्तीसवां, तैंतीसवां, चौंतीसवां या पैंतीसवां, कौन से नंबर के हुए हैं ये, तो ध्यान रखेंगे इस बार जो है वो तैंतीसवें ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया है भाई, है ना। तैंतीसवें ओलंपिक खेल कहाँ पर हुए हैं ये, पेरिस के अंदर। और पेरिस से आप लोग ध्यान रखेंगे, पेरिस जो है ये कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ शहर है, ये सीन नदी के किनारे बसा हुआ शहर है। और पेरिस की एक खास बात हो रही है, यहाँ पर एक टावर है जो काफी फेमस है, जो इस बार लोगो भी रहा था, मतलब आपने अगर ओलंपिक गेम्स देखे तो बार बार यही दिखाया जा रहा था, एफिल टावर। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि एफिल टावर कहाँ पर है, ये पेरिस के अंदर है। इसके अलावा जो बत्तीसवां जो पिछला ओलंपिक हुआ था ये कहाँ पर हुआ था, ये टोक्यो के अंदर हुआ था बेटा। कहाँ हुआ था ये, टोक्यो। टोक्यो किस देश की राजधानी है, जापान, जिसको उगते हुए सूर्य का देश भी कहा जाता है। जापान में जो टोक्यो में ओलंपिक हुए थे इसमें अपन ने कुल सात पदक जीते थे, एक प्लस दो प्लस चार, मतलब एक गोल्ड था, दो सिल्वर थे, चार ब्रॉन्ज थे, टोटल सात पदक थे। और भारत जो है वो इसमें अड़तालीसवें स्थान के ऊपर रहा था बेटा। इसके बाद अगला जो ओलंपिक होगा, अगला चौंतीसवां ओलंपिक जो होगा वो कहाँ होगा या कब होगा, ये होगा दो हज़ार अट्ठाईस के अंदर। और ये आपको ध्यान रखना है प्यारे बच्चों, ये होगा लॉस एंजल्स में। अब कहो गुरुजी ये लॉस एंजल्स कहाँ पर है, तो लॉस एंजल्स है बेटा ये अमेरिका के अंदर, यूएसए के अंदर ये अगला ओलंपिक होने वाला है वहां पर, ठीक है। तो आप उम्मीद करते हैं कि इस बार जो है, इस बार के जो पदक है अपने उससे ज्यादा पदक जीतेंगे आप अमेरिका के अंदर। और इससे अगला जो होगा पैंतीसवां जो ओलंपिक होगा वो होगा दो हज़ार बत्तीस के अंदर, ये भी फिक्स कर दिया गया है। ये कहाँ होगा, ये एक शहर है जिसका नाम है ब्रिस्बेन, ब्रिस्बेन नामक शहर में होगा। और ये कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर है भाई।
तो ये अगले दो ओलंपिक जो है फिर से फिक्स कर दिए गए हैं और भारत इस समय कोशिश कर रहा है कि इसके अगला जो छत्तीसवां ओलंपिक होगा 2036 के अंदर, उसका हम कोशिश कर रहे हैं लगातार कि उसके होस्ट जो है वो भारत को बनाया जाए, भारत में आयोजित कराया जाए। काफ़ी बार आपने बयान भी सुने होंगे हमारे नेताओं के कि हम कोशिश कर रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति को सिफारिश की जा रही है कि उसका जो है आयोजन करने का मौका भारत को दिया जाए। आज तक भारत में कभी भी ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं हुआ है। अगर ये हमें मौका मिलता है तो ये भी हमारे लिए जो है एक अच्छा मौका होगा अभी अपने खेलों को बढ़ावा देने के लिए। तो ये आपको चीज़ें ध्यान रखनी है, कौन कौन सा ओलंपिक कब हुआ था या कब होगा आगे, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भाई। चलो अगला क्वेश्चन है, हाँ इसमें यही बता रखा है कि अगले जो शीतकालीन ओलंपिक है भाई, है ना, एक देखो दो ओलंपिक होते हैं, एक शीतकालीन होते हैं और एक ग्रीष्मकालीन होते हैं। अभी जो हुए हैं पेरिस के अंदर वो कौन से हुए हैं, वो ग्रीष्मकालीन, गर्मियां चल रही हैं अभी तो गर्मियों के मौसम में हो तो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है वो। अभी जो शीतकालीन ओलंपिक होने हैं वो भी शायद अट्ठाईस अगस्त से शुरू होंगे और वो भी कहाँ होंगे, पेरिस के अंदर ही होंगे, तो उसमें तो कोई डाउट है नहीं, दोनों पेरिस के अंदर ही किए जाएंगे। लेकिन जो सर्दियों वाले होते हैं, सर्दियों वाले जो ओलंपिक होंगे अगले कहाँ कहाँ आयोजित किए जाएंगे वो ध्यान रखने हैं आपको। तो शीतकालीन ओलंपिक जो 2026 में जो किए जाएंगे वो मिलान नाम के शहर में होंगे और मिलान कहाँ पर है, ये इटली के अंदर है भाई। तो 2026 के शीतकालीन इटली के अंदर। शीतकालीन ओलंपिक 2030 के जो होंगे वो कहाँ पर होंगे, फ्रेंच आल्प्स में। फ्रेंच आल्प्स कहाँ है, ये फ्रांस के अंदर, ध्यान रखना है आपको। आल्प्स एक माउंटेन है इटली और फ्रांस के बीच में, आल्प्स पर्वत फ्रांस की साइड वाला जो हिस्सा है उसको क्या बोलते हैं, फ्रेंच आल्प्स, तो यह फ्रांस के अंदर होंगे भाई। इसके बाद शीतकालीन ओलंपिक 2034 के अंदर जो होंगे वो कहाँ पर होंगे, यूटा नाम के जगह पर होंगे और जो कहाँ पर है, यूएसए के अंदर, संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर। तो शीतकालीन ओलंपिक भी आपको ध्यान रखने हैं, आगे आने वाले जो एग्जाम्स हैं उनके अंदर आपको इनसे भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं भाई। ग्रीष्मकालीन मैंने बता ही दिए थे, शीतकालीन ये है, आप इनका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भाई। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट हमसे क्या पूछा है कि 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में कुल कितने नए खेलों को शामिल किया गया था। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत अच्छे क्वेश्चन है। बाकी जो चीजें आपने पढ़ी ली होंगी, अलग अलग जगह क्लासों के अंदर आपको बताया गया होगा कि किस खिलाड़ी ने कौन कौन सा पदक जीता। मेरा ध्यान उसकी तरफ नहीं है, हम जो क्वेश्चन एग्जाम में बन जाएंगे या बनने की संभावना है वो क्वेश्चन आपके लिए है। कौन कौन से या कितने नए खेलों को शामिल किया गया है इस बार के ओलंपिक के अंदर। तो इस बार ओलंपिक के अंदर ध्यान रखना है, एक नया खेल शामिल हुआ है, दो, तीन या चार। तो आपका उत्तर रहेगा चार नए ओलंपिक खेलों को इसके अंदर मतलब भाग लेने का मौका मिला, चार नए खेल शामिल किए गए ओलंपिक के अंदर। और चार नए खेल कौन कौन से जोड़े गए थे तो वो देखो इसके अंदर आपको बता रखा है कि तैंतीसवां जो ओलंपिक हुआ है अभी, इसमें चार नए खेलों को शामिल किया गया था। कौन सा, एक तो ब्रेक ब्रेकिंग, दूसरा स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग, जो क्लाइंब करते हैं ऊपर पहाड़ों के ऊपर वगैरह क्लाइंबिंग करते हैं हिल्स के ऊपर वो, एक स्केट बोर्डिंग ना, स्केटिंग जो करते हैं मान लो स्केट बोर्ड के ऊपर खड़े होकर स्केटिंग करते हैं वो शामिल किया गया। सर्फिंग जो समुद्र की लहरों के ऊपर किया जाता है वो इसके अंदर शामिल किया गया। ब्रेकिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग, स्केटबोर्डिंग और सर्फिंग, ये चार ऐसे खेल हैं जिनको नए शामिल किया गया ओलंपिक के अंदर। कुल कितने खेल हुए थे इस बार, बत्तीस खेल हुए थे, लिख रखा है देखो पेरिस ओलंपिक में कुल बत्तीस खेलों को शामिल किया गया था भाई, जिसमें दस हजार चार सत्रह एथलेटिक्स जो है, एथलीट जो है, उन्होंने भाग लिया था। टोटल कितने खेल किए गए थे? बत्तीस खेलों का आयोजन किया गया था, जिसमें दस हज़ार सात सौ के आसपास जो लोगों ने भाग लिया था। और कुल कितने देशों ने भाग लिया पेरिस ओलंपिक में? दो सौ छह देशों ने भाग लिया है। ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्वेश्चन, तो ये ध्यान रखेंगे आप। भारत की ओर से एक सौ सत्रह खिलाड़ियों ने भाग लिया था और सोलह गेमों में पार्टिसिपेट किया था अपन, है ना, वो चीज़ भी हमें ध्यान रखनी है। हाँ, एक ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, डबल स्टार क्वेश्चन है। दो हज़ार चौबीस ओलंपिक खेलों का शुभंकर किस किया था? शुभंकर, शुभंकर का मतलब होता है लोगो मान लेते हैं एक प्रकार से, वो किसे बनाया गया था? तो पहला है Olympic together, Olympic Phrygian, Olympic Phryge या ओलंपिक स्टार। इसका शुभंकर क्या था, इसका लोगो क्या था, तो वो ध्यान रखना है। दो हज़ार चौबीस के जो ओलंपिक है इसका जो लोगो था वो था ओलंपिक फ्रीज। ये जो फ्रीज वर्ड है ये फ्रीजियन से आया है और फ्रीजियन जो कैप है, फ्रीजियन एक टोपी है, कैप है जो फ्रांसीसी क्रांति की याद दिलवाती है, फ्रांसीसी क्रांति का सिंबल है। और फ्रेंच रिवॉल्यूशन, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी क्वेश्चन वहां से अगर बने तो उसको हिस्ट्री का क्वेश्चन मत मानना। अब वो क्वेश्चन भी किसका रहेगा, करंट अफेयर का क्वेश्चन रहेगा कि उसका लोगो जो है ओलंपिक फ्रीज, ये किसके ऊपर मतलब बनाया गया था डिजाइन इसका, वो फ्रीजियन कैप के ऊपर बनाया गया था। और फ्रीजियन कैप किससे संबंधित है, फ्रांसीसी क्रांति से। लाल रंग की, नीले रंग की और सफेद रंग की एक टोपी थी जो फ्रांसीसी क्रांति के मतलब जो उसका सूचना देती है, उसका संकेत करती है मान लो। तो फ्रीजियन कैप ये ध्यान रखेंगे आप, इससे ये लोगो बनाया गया। और ध्यान रखेंगे फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी, एक सात आठ नौ, सत्रह सौ नवासी के अंदर फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, उसका ये फ्रीजियन कैप उसका सिंबल था, उसी से ओलंपिक फ्रीज नाम का ये लोगो तैयार किया गया भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तैंतीसवें ओलंपिक खेलों में उद्घाटन समारोह जो था बेटा, जब ये शुरू हुए थे खेल, कब शुरू हुए थे, कब से कब तक हुए थे ये, छब्बीस जुलाई से लेकर ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया था ग्यारह अगस्त तक भाई दो हज़ार चौबीस वो आपको बताइए। तो उद्घाटन समारोह छब्बीस जुलाई और समापन समारोह ग्यारह अगस्त जो है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। इसमें भारतीय जो टीम थी, इसमें ध्वजावाहक कौन थे जिन्होंने भारत के झंडे को पकड़कर सबसे आगे टीम को लीड किया था, वो दो लोग आपको ध्यान रखने, कौन कौन से हैं देखो पहले ऑप्शन पढ़ो, नीरज चोपड़ा तो और मनु भाकर, पीवी सिंधु और शरत कमल, नीरज चोपड़ा और शरत कमल, मनु भाकर और श्रीजेश। पीवी श्रीजेश जो है हॉकी के अपने बहुत ही बेहतरीन गोलकीपर जिन्होंने संन्यास ले लिया है ना, भारत की दीवार माने गए इस बार, इतने गोल रोके, इतने गोल रोके, इन्हीं की वजह से एक प्रकार से आप बोल सकते हैं कि अपनी हॉकी के अंदर ब्रॉन्ज मेडल जीत कर आए भाई। तो इसमें से आप देखो किसने जो उद्घाटन समारोह है उसके अंदर ध्वजावाहक जो थे हमारे वो कौन थे, एक तो पीवी सिंधु और एक शरत कमल। पीवी सिंधु आप सब लोग जानते हो हमारी देश की बेहतरीन खिलाड़ी है बैडमिंटन से भाई, बैडमिंटन की बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी जिसने दो बार ओलंपिक में पदक जीत रखा है, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार बीस के अंदर। पीवी सिंधु एक सिल्वर एक ब्रॉन्ज, पहले सिल्वर आया था सोलह के अंदर, इस बार दो हज़ार बीस में जो हुआ था ब्रॉन्ज मेडल लेकर आई थी पीवी सिंधु। शरत कमल ध्यान रखेंगे आप, शरत कमल जो है ये टीटी टेबल टेनिस से संबंधित है, टेबल टेनिस के खिलाड़ी है, इन्होंने लीड किया था भारतीय टीम को।
अब एक क्वेश्चन ये आ जाए कि समापन समारोह जो हुआ था 11 अगस्त को, समापन समारोह में भारत का जो दल था, भारत की जो टीम थी, उसमें ध्वजावाहक कौन थे हमारे? समापन समारोह में ध्यान रखेंगे आप मनु भाकर हमारी, है ना, जिसने दो पदक जितवाए अपने को इस ओलंपिक के अंदर, दोनों मतलब ब्रॉन्ज मेडल ये लेकर आई थी, एक सरबजीत सिंह के साथ, एक इनका इंडिविजुअल था। तो मनु भाकर और श्रीजेश, श्रीजेश का मैंने आपको बता दिया, हमारे बेहतरीन गोलकीपर हैं भैया हॉकी के अंदर। तो मनु भाकर और श्रीजेश जो है ये, इन्होंने ग्यारह अगस्त को जो समापन हुआ था, इस समापन समारोह में इन्होंने क्या किया था, भारतीय टीम का ध्वजावाहक जो है ये बने थे। ध्यान रखें, दोनों ध्यान रखेंगे, उद्घाटन में पीवी सिंधु, शरत कमल, समापन में मनु भाकर और श्रीजेश रहे थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला जो है वो है, <clears throat> अच्छा इसमें एक चीज और बता रखी है आपको एक्स्ट्रा जानकारी, भारत के chef de mission, chef de mission का मतलब होता है मिशन के जो प्रमुख थे हमारे, ओलंपिक का जो मिशन था हमारा, इस मिशन के जो प्रमुख थे वो किसे बनाया गया था, वो बनाया गया था गगन नारंग को, है ना। गगन नारंग भी शूटर रहे हैं, तो गगन नारंग जो है इनको क्या किया गया था, इसके जो है वो प्रमुख बनाए गए थे मिशन के भी। अगला है तैंतीसवें ओलंपिक खेलों में भारतीय जो टीम थी, दल था, इसका प्रायोजक, प्रायोजक का मतलब होता है बेटा स्पॉन्सर, है ना। इसको स्पॉन्सर किसने किया था, किसने स्पॉन्सर किया था, अडानी। अडानी को आप लोग सभी जानते हो, हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई है उसके अंदर तो अंबानी के जो है वो काफी चर्चे चल रहे हैं अपने देश के अंदर, है ना। तो ये अडानी जो है, अडानी जो ग्रुप है, इसने इसको स्पॉन्सर किया था अपने ओलंपिक को। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए जो है वो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, स्पॉन्सर कौन था इसका। नेक्स्ट देखो इसके अंदर वो है कि तैंतीसवें ओलंपिक खेल जो है, इसमें बार बार मैंने तैंतीसवें तैंतीसवें क्यों लिखा है, ताकि आपको ये रट जाए कि इस बार ओलंपिक खेल जो है वो कौन से हुए हैं, वो तैंतीसवें नंबर के हुए हैं। हर क्वेश्चन के अंदर लगभग मैंने कोशिश की कि तैंतीसवां शब्द आपको सुनाई दे, तैंतीसवां, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा भाई। तैंतीसवें ओलंपिक खेल जो पेरिस में हुए उसमें भारत के भाग लेने वाले भारतीय खिलाड़ियों में से सबसे उम्र दराज खिलाड़ी कौन था? उम्र दराज का मतलब होता है सबसे अधिक उम्र का खिलाड़ी कौन था। तो सबसे अधिक उम्र के खिलाड़ी बताओ। गगन नारंग, ये तो अभी रिटायर हो गए, ये तो प्रमुख थे हमारे, है ना, ये तो प्रमुख थे हमारे मिशन के। रोहन, इनमें से तीन में से बताओ, रोहन बोपन्ना, निधि देसिंधु या पी आर श्रीजेश, कौन सबसे अधिक उम्र के थे? तो बेटा ध्यान रखना है रोहन बोपन्ना, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए रोहन बोपन्ना जो है भैया। किस खेल से संबंधित है ये? ये टेनिस खेलते हैं और टेनिस के इन्होंने बड़े बड़े टूर्नामेंट जीते हैं अभी इस साल के अंदर 2024 के अंदर। रोहन बोपन्ना जो है ध्यान रखेंगे, ये 44 साल की उम्र में, बेटा हौसला देखो, जज्बा देखो इनका, 44 साल की उम्र में इन्होंने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया और चौथे नंबर पर रहे हैं शायद रोहन बोपन्ना, है ना। इनसे उम्मीद थी इस बार की ये मेडल ला सकते हैं। तो उम्र कोई मायने नहीं रखती, अगर आपने सपने देखे हैं, अगर आपने सपना देखा है अपने माता पिता की आंखों में खुशी लाने का, अपने जीवन को सुधारने का, तो उम्र कोई मायने नहीं रखती है। आपको सिर्फ एक ही रास्ता अपनाना है, मेहनत मेहनत मेहनत, बस, है ना। तो आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं बेटा, आप सीख सकते हैं रोहन बोपन्ना से। अच्छा, इसी में एक क्वेश्चन ये आ जाए बदलकर आपसे कि सबसे युवा खिलाड़ी जो कौन गए हैं, सबसे कम उम्र के खिलाड़ी जो गए थे बेटा हमारे भारत की ओर से, वो गए थे दिनिंदी देसिंधु।
दिनिंदी जयसिंधु जो है ये मात्र चौदह साल की उम्र में, यही बात आती है बेटा, उम्र कुछ नहीं है, चौदह साल की उम्र में बच्चे ने ओलंपिक में पार्टिसिपेट कर लिया चौदह साल की उम्र में, और आप आज तक ये नहीं सोच पा रहे हैं कि अपना पेपर कब होगा <laughs> ना, अपने को ये नहीं पता फार्म कब भरे जाएंगे, अपना नाम आएगा नहीं आएगा। हमने अब तक अपना गोल ही फिक्स नहीं किया कि कौन सा पेपर देना है अपने को। आप तो जो फार्म निकल गए आप उसकी तरफ भाग लेते हैं, दिल्ली पुलिस का निकल गया दिल्ली पुलिस, ssc का निकल गया ssc, HSSC का निकल गया HSSC. एक टारगेट फिक्स करो, उस टारगेट को अचीव करने में आप अगर मेहनत करोगे सही डायरेक्शन के अंदर, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है बेटा जो आपको सफल होने से रोक सकती हो। तो इसलिए ध्यान रखना है, टारगेट आपका फिक्स होना चाहिए। आप सीख सकते हैं दिनिंदी देसिंधु जो है चौदह साल की उम्र में मात्र ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया, और ये बच्चा आगे आने वाले olympics में याद रखना ये जरूर मेडल जितवाएगा भारत को कभी ना कभी। ये किस गेम से किस गेम से रिलेटेड है ये? तो तैराकी बेटा, स्विमिंग के अंदर इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, इस बार पदक नहीं ला पाया, लेकिन जरूर कभी ना कभी भारत को स्विमिंग के अंदर मेडल दिलवाएगा। और स्विमिंग से याद रखना बेटा, स्विमिंग से एक चीज और ध्यान रखना, स्विमिंग का एक खिलाड़ी और है जिसको तो बेटा शार्क बोलते हैं, है ना, ये क्या, इसका नाम क्या है? माइकल फेलेप्स। माइकल फेलेप्स बेटा ये क्या खतरनाक तैरता है ये। माइकल फेलेप्स जो है कौन से देश का है? ये यूएसए का है बेटा। ये अकेले ने आठ गोल्ड मेडल जीते, अकेले ने आठ गोल्ड मेडल जीते दो हज़ार आठ के ओलंपिक के अंदर। टोटल पता नहीं है कितने, अट्ठाईस मेडल जीत चुका है ओलंपिक के अंदर, है ना, तेईस गोल्ड जीत चुका है जिसके अंदर से। स्विमर है, तैराक है, ध्यान रखना। एक ओलंपिक में सबसे ज्यादा पदक जीतने वाला खिलाड़ी पूछे आपसे एक ओलंपिक में, तो आपका नाम होगा माइकल फेलेप्स, आंसर होगा, याद रख लेना इस नाम को, माइकल फेलेप्स अमेरिका का तैराक है, अब तो संन्यास ले चुका है। जब तक ये तैरता था बेटा, दूसरे जो तैराक थे वो सेकंड नंबर की तैयारी करते थे हमेशा, फर्स्ट नहीं आने दिया इसने किसी को जब तक ये तैरा। एक ओलंपिक में आठ और अपने टोटल आज तक मिला के दस आए हैं, जिसमें हॉकी का हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जी, जिन्होंने अपने को ये मेडल जितवाए हॉकी के अंदर, वरना बुरा हाल था अपना तो, है ना। तो माइकल फेलेप्स ध्यान रखेंगे आप, और ये दोनों नाम ध्यान रख लेना, रोहन बोपन्ना और दिनिंदी देसिंधु जो है ये, है ना। पी आर श्रीजेश इंपॉर्टेंट है, हॉकी के अपने गोलकीपर रहे हैं भाई। अगला देखो, इसमें कुछ आपको बातें बता रखी कि Paris Olympic में भारत की ओर से कुल एक सौ सत्रह खिलाड़ियों ने भाग लिया, जिन्होंने सोलह खेलों में पार्टिसिपेट किया था। अभी टोटल गेम हुए कितने थे? टोटल बत्तीस गेम हुए थे ओलंपिक के अंदर, जिसमें दस हजार सात सौ चौदह एथलेटिक्स में भाग लिया था। इन दस हजार सात सौ चौदह में से अपने भारत के कितने थे? मात्र एक सौ सत्रह थे। और सोलह खेलों में बत्तीस खेल तो ऐसे हैं बेटा जिसमें अपन ने क्वालिफाई नहीं किया। बत्तीस खेल ऐसे, मतलब सोलह खेल, सॉरी टोटल बत्तीस खेल हुए जिसमें से सोलह में अपन ने पार्टिसिपेट किया, सोलह गेम तो ऐसे थे जिसमें अपन ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया, ठीक है। तो इन सोलह खेलों का अपने को नाम ही नहीं पता कौन कौन से थे ये, है ना। अगला देखो, हाँ, Paris Olympic में भारत की, भारत में कुल कितने पदक जीते, ये आपने सब जगह पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो मैं आपको बता देता हूँ। Paris Olympic में अपन ने कितने जीते हैं? सात, दो हज़ार चौबीस के अंदर।
और दो ये सात जीते थे अपन ने 2020 का जो टोक्यो ओलंपिक था उसमें जीते थे अपन ने। भारत का तीसरा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है ये आज तक का, जो छह ओलंपिक में पदक जीते हैं। कौन कौन लोग पदक लेकर आए हैं थोड़ा सा मैं आपको अगर रिवाइज करवाऊं तो एक तो आप लोग सभी जानते हो भारत की मनु भाकर, हरियाणा से संबंधित है। मनु भाकर ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और कौन से गेम में जीता इन्होंने? 25 मीटर शूटिंग के अंदर भाई इन्होंने मेडल जीता। पहला पदक ये लेकर आई थी भारत के लिए, ब्रॉन्ज मेडल। इसके अलावा दूसरा जो पदक जीता भारत के लिए वो जीता फिर से मनु भाकर नहीं भाई। दूसरा पदक जो है मनु भाकर ही ध्यान रखेंगे, मनु भाकर और इनके टीम में था सरबजीत सिंह, सरबजीत सिंह है ना, तो ये सरबजीत सिंह ध्यान रखेंगे। इन्होंने फिर से क्या किया, टीम गेम में जीता भाई। इन्होंने कौन सा मेडल जीता? इन्होंने भी ब्रॉन्ज जीता, ब्रॉन्ज मेडल ये लेकर आए। ये भी शूटिंग के अंदर 25 मीटर का जो टीम गेम था इसके अंदर जीत पाए भैया। इसके बाद आप एक मेडल ध्यान रखेंगे भारत के लिए, वो जीता फिर बाद में मनु भाकर सरबजीत सिंह के बाद एक ध्यान रखेंगे स्वप्निल, स्वप्निल कुसाले। स्वप्निल कुसाले ने बेटा 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन शूटिंग के अंदर ना, 50 मीटर राइफल पोजीशन 3 के अंदर इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता बेटा। और ये कौन से राज्य के हैं? ये महाराष्ट्र से हैं। मनु भाकर सरबजीत सिंह दोनों हरियाणा से हैं अपने, सरबजीत सिंह अंबाला से हैं, स्वप्निल कुसाले ये जो है महाराष्ट्र से हैं भाई। चौथा जो पदक जीता हमारे लिए वो आप ध्यान रखेंगे, चौथा मेडल आया हमारे लिए वो आया <clears throat> हॉकी के अंदर भाई। मतलब ये सीक्वेंस अगर मान लो ऊपर नीचे तो वो कोई फर्क नहीं है, मैं मेडल बता रहा हूँ आपको। हॉकी में अपन ने मेडल जीता, ये भी अपन ने कौन सा मेडल जीता? ब्रॉन्ज मेडल जीता भाई हॉकी के अंदर ब्रॉन्ज मेडल जीता। ये किसको हराकर जीता था अपन ने? स्पेन को हराकर जीता था। और ध्यान रखेंगे आप हॉकी के हमारे जो कप्तान है उनका नाम क्या है? हरमनप्रीत सिंह, सरपंच साहब, हरमनप्रीत सिंह सुना होगा आपने, सरपंच साहब, सरपंच साहब यही है भाई हरमनप्रीत सिंह, है ना, पंजाब पुलिस में काम करते हैं वर्तमान में, सरपंच बोलते हैं इनको प्यार से। पांचवा पदक जो हमारे लिए आया वो आप लोग ध्यान रखेंगे, वो आया अमन सहरावत। अमन सहरावत जो है ये भी अपने यहाँ से हैं, ये भी अपने हरियाणा से हैं भाई। और इन्होंने क्या किया, कुश्ती के अंदर पदक जीता था, कुश्ती में इन्होंने मेडल जीता। और कौन सा मेडल जीता इन्होंने? ब्रॉन्ज मेडल जीता। और जो लास्ट और फाइनल जो हुए हमारे, मतलब लास्ट तो अमन सहरावत ने जीता था वैसे। और अमन सहरावत से एक बात और ध्यान रखना, सबसे कम उम्र में पदक जीतने वाले भारतीय बने ओलंपिक के अंदर, मात्र 21 साल की उम्र में बेटा ये ब्रॉन्ज मेडल लेकर आए हैं अपने देश के लिए। और वो तो एक बाइट इनकी थोड़ी सी कमजोर रह गई थी, लेकिन उम्मीद थी कि अमन सहरावत इससे भी आगे जाते। बहुत बढ़िया खेलता है बेटा अमन सहरावत जो है, एक दिन खराब होता है कभी, एक बाउट इसकी खराब निकली जिसमें ये हार गए, जो फाइनल में जाने का मौका था, लेकिन ये बहुत बढ़िया खिलाड़ी है, आगे भी खेलेगा ये और ये अपने लिए और भी मेडल जीतेगा अपने देश के लिए, है ना। अमन सहरावत हरियाणा से। एक जो गोल्डन बॉय के नाम से फेमस है आप लोग सभी जानते हैं, नीरज चोपड़ा।
नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक प्रतियोगिता के अंदर जो है जेवलिन थ्रो के अंदर मेडल जीता। इन्होंने कितना भाला फेंका था, <clears throat> मतलब 89.75 मीटर के आसपास इन्होंने भाला फेंका और इन्होंने जो है वो सिल्वर मेडल जीता। गोल्ड किसने जीता था, तो गोल्ड बेटा पाकिस्तान ने जीता है, वो भी थोड़ा सा आप ध्यान रख लेना। 92.97 मीटर के आसपास भाला फेंका अरशद ने, ठीक है। तो पाकिस्तान का जो जेवलिन थ्रोवर है, तो उसे ये आपको सारे ध्यान रखने हैं। भारत के जो छह मेडल आए थे, पिछली बार सात आए थे हमारे, और भारत के छह खिलाड़ी ऐसे रहे हैं बेटा, छह गेम में आप चौथे नंबर पर रहे हैं। तो वो भी अगर मान लो बहुत इतना खराब प्रदर्शन नहीं है, कुछ लोग निराश हो रहे हैं कि इस बार कुछ नहीं हुआ। चार खिलाड़ी हमारे, जैसे मीराबाई चानू पिछली बार सिल्वर मेडल लेकर आई थी, इस बार फोर्थ प्लेस पर रही, तो ये बहुत ही कम मार्जिन से पर रह गए। अगर वो छः में से अगर मान लो तीन या चार कन्वर्ट हो जाते हैं हमारे, तो मेडलों की संख्या और ज़्यादा होती। तो अपने खिलाड़ियों का हमें प्रोत्साहन मतलब करना है, उनका साथ देना है, उनको और मोटिवेट करना है खिलाड़ियों, ताकि अपना ऐसे बेहतर प्रदर्शन करते रहे। एक नाम और कोई नहीं भूलेगा जो सभी जानते हैं, विनेश फोगाट, है ना। विनेश फोगाट हमारे देश की बहुत ही बहादुर बेटी, जो पहली महिला बनी है जिसने olympics के फाइनल में क्वालिफाई किया है कुश्ती के अंदर, है ना। बहुत ही हौसला, बहुत ही हिम्मती, बहुत ही बहादुर बेटी हमारे देश की, जिसने पहली महिला बनी है। वो कुछ कमियां रह गई जिसकी वजह से वो डिस्क्वालीफाई हो गई। 100 ग्राम वेट उनका फालतू होने की वजह से। कौन से वेट में वो फाइट कर रही थी, 50 किलोग्राम में, वो भी आप ध्यान रख लेना। और ये सारे क्वेश्चंस आपको ध्यान रखने हैं अभी इसके अंदर। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन इसके अंदर है, इसमें कुछ बता रखा है, मान लो कुछ फैक्ट्स है हमारे बारे में, वो ध्यान रखना है ओलंपिक के बारे में कि Paris Olympic की पदक तालिका में भारत जो है वो इकहत्तरवें स्थान के ऊपर रहा है भाई, है ना। और पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर क्या है, चालीस गोल्ड मेडल के साथ कौन रहा है, अमेरिका। अमेरिका पहले स्थान के ऊपर रहा है, चालीस गोल्ड मेडल आए हैं। दूसरे स्थान पर कौन रहा है, जो है चालीस गोल्ड मेडल के साथ ही चीन जो है वो दूसरे स्थान पर रहा है। और जापान जो है बेटा, जापान जो है ये तीसरे स्थान पर रहा है, इसके बीस गोल्ड मेडल है। अब अब आप कहोगे सर दोनों के चालीस चालीस तो पहला दूसरा कैसे डिसाइड किया, तो ये गोल्ड मेडल के हिसाब से क्या होता है बेटा, ये सीक्वेंस बनाया जाता है। जैसे पाकिस्तान का नंबर हमसे ऊपर है, जबकि मेडल उनका एक ही है, लेकिन वो गोल्ड है, गोल्ड है तो उनका नंबर हमसे ऊपर रहेगा। हमारा गोल्ड नहीं है तो हमारा नंबर क्या है, इकहत्तरवां रैंक आया है हमारा, लेकिन मेडल हमारे ज्यादा है अगर टोटल देखे जाए तो। इस तरह से ये गोल्ड जिसके ज्यादा उसके हिसाब से देखा जाता है। यहाँ तो गोल्ड इक्वल है, गोल्ड बराबर है तो क्या किया जाएगा यहाँ पर, फिर बाद में सिल्वर देखे जाएंगे। सिल्वर जो है वो अमेरिका ने चौवालीस सिल्वर मेडल जीते हैं, जबकि चीन ने जीते हैं सत्ताईस। तो सिल्वर किसके ज्यादा हुए, अमेरिका के, तो इसलिए उसके हिसाब से किसको दिया गया ये पहला नंबर अमेरिका को दिया गया है। और ध्यान रखेंगे अमेरिका ने कुल एक सौ छब्बीस पदक जीत लिए हैं बेटा इसके अंदर, और ये मतलब उन्नीस बार सौ से अधिक मेडल जीत चुका है ओलंपिक के अंदर। तैंतीस में से तैंतीस ओलंपिक खेल हुए हैं, उनमें से उन्नीस बार सौ से अधिक मेडल जीते हैं। वो आगे लिख भी रखा है, देखो अमेरिका ने लगातार छठी बार सौ से अधिक पदक जीते हैं बेटा, लगातार छह बार जीत चुका है, और कुल उन्नीस बार उन्नीस बार पदक तालिका में ये शीर्ष पर रहने का रिकॉर्ड बनाया है इसने। उन्नीस बार नहीं है, छठी बार बनाया है, उन्नीस बार तो क्या किया है, सौ से अधिक मेडल जीत चुका है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है इसके अंदर में, ठीक है। चलो इसके बाद देखो।
अगला जो है इसमें वो क्या है कि निम्न में से किस देश ने ओलंपिक में पहली बार स्वर्ण पदक जीता है? कौन सा ऐसा देश है जिसने पहली बार गोल्ड मेडल जीता है ओलंपिक के अंदर? तो वो ध्यान रखना है बेटा आपको, ये बोत्सवाना भी साथ ही होगा इसका ना, ऑप्शन मान लीजिए ई ऑप्शन हो गया मान लो। बोत्सवाना नाम का देश है, डोमिनिका, सेंट लूसिया, ग्वाटेमाला, है ना, इनमें से कईयों के तो आप नाम भी नहीं जानते होंगे। ये देश जो है ये भी गोल्ड मेडल लेकर आए हैं बेटा, तो आप अपना मतलब अंदाजा लगा सकते हैं हमारे देश के स्पोर्ट्स की क्या हालत है। Botswana, Dominica, Saint Lucia, Guatemala, तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ये सभी। तो ये देश आपको ध्यान रखना है, पहली बार इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, पहली बार गोल्ड मेडल जीता है इन देशों ने ओलंपिक के अंदर। अब कुछ देश ऐसे हैं जिन्होंने पहली बार पार्टिसिपेट किया है भाई, है ना, या पहली बार सॉरी पदक जीता है, तो वो देश कौन से जिन्होंने पदक ही पहली बार जीता है ओलंपिक के अंदर? तो एक ध्यान रखेंगे आप, अल्बानिया, अल्बानिया देश पहली बार पदक जीता। एक है कैप वेरेदे, कैप वेरेदे ने पहली बार, डोमिनिका ने पहली बार, और इसने तो गोल्ड ही जीत लिया। सेंट लूसिया ने पहली बार गोल्ड ही जीत ले गई है। तो Dominica, Saint Lucia, Cape Verde और अल्बानिया, ये चार देश ऐसे हैं जिन्होंने कोई भी पदक जो है वो पहली बार जीता हो बेटा, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये चार देशों ने पहली बार कोई ना कोई पदक जीता, इससे पहले इनके खाता नहीं खुला हुआ था। तो ये <clears throat> आज की क्लास के अंदर शायद इतने क्वेश्चन है हमारे ओलंपिक के। हमने उम्मीद की है कि सारे क्वेश्चंस आपको कवर करवाए जाएं। जिन बच्चों को आगे एग्जाम है हरियाणा का मान लो कोई भी है, तो हरियाणा की नई किताब आ चुकी है मार्केट के अंदर, नहीं तो क्या काफ़ी दिनों से चल रही है अभी हरियाणा की नई सोच जो है diwan_sir दिनेश सर के द्वारा तैयार की गई, सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। तो जिन बच्चों ने नहीं खरीदी है वो किताब खरीद कर अपनी तैयारी कर लें, और जिन बच्चों ने खरीद रखी है अपनी तैयारी जारी रखें भाई। कोई भी किसी प्रकार की हेल्प चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, और कमेंट करके एक बात जरूर बताइए क्लास आपको कैसी लगी। मिलते हैं अगली क्लास के अंदर ऐसी धुआंधार क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद भाई सभी को।